हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपकी यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दो। दोस्तों आपको बता दें, आरआरबी की तरफ से पैरामेडिकल कैटेगरीज के लिए वैकेंसी आ चुकी है। टोटल दोस्तों 2024 में जो है 1376 पदों पर परमानेंट भर्ती निकाली गई है। दोस्तों अब की बार RRB Paramedical कैटेगरी 2024 के लिए नर्सिंग सुपरिटेंडेंट की सबसे ज़्यादा वैकेंसी है, यानी नर्सिंग ऑफिसर या फिर बोलेंगे नर्सिंग सुपरिटेंडेंट। फिर एलटी की भी वैकेंसी है, फार्मा फील्ड वर्कर और भी बहुत सारे पोजीशन पर वैकेंसी निकाली गई है। दोस्तों ऑनलाइन भी शुरू हो चुका है और आप लोग 16 सितंबर तक फॉर्म भर सकते हो। अगर हम बात करते हैं यूपी स्पेशल, तो दोस्तों उत्तर प्रदेश वालों के लिए यह वीडियो है, बड़ा इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि आज हम बात करेंगे आरआरबी प्रयागराज के बारे में और आरआरबी गोरखपुर के बारे में। वैसे उत्तर प्रदेश वाले कहीं से भी फॉर्म भर सकते हैं, उत्तर प्रदेश वाले या कोई भी स्टेट, कोई भी स्टेट, कोई भी कैंडिडेट, आप लोग पूरे भारत में कहीं भी किसी भी कोने से फॉर्म भर सकते हो। अपने ही कैटेगरी में आप लोग फॉर्म जो है भर पाएंगे। जैसे अगर आप लोग उत्तर प्रदेश के रहने वाले हो और आपकी जो कैटेगरी है जनरल है, तो आप लोग पूरे भारत में किसी भी जगह से जनरल में फॉर्म भर सकते हो। इसके अलावा अगर आप लोग उत्तर प्रदेश के रहने वाले हो और आपकी जो कैटेगरी है ओबीसी है, तो आप लोग पूरे भारत में किसी भी जोन से और अपने ही कैटेगरी में फॉर्म भर सकते हो। जो आप लोगों का पेपर होगा, आप ही के जो आपका होम है, जो आपका हाउस है या जो आपका डिस्ट्रिक्ट है, उसके 200 किलोमीटर के अंडर में ही पेपर होगा। मान के चलो आप कानपुर के रहने वाले हो या फिर आप लखनऊ के रहने वाले हो, है ना, या फिर आप लोग आगरा के रहने वाले हो और आप लोग आरआरबी मुंबई से फॉर्म भरोगे, तो आपका जो एग्ज़ाम है, आपके जो लखनऊ है या जो कानपुर वाले हैं या फिर जो आगरा है, वहाँ से जहाँ से आप रह रहे हो इस समय लखनऊ या आगरा, वहाँ से 200 किलोमीटर के अंडर में ही आपका परीक्षा केंद्र बनाया जाएगा, एग्जाम सेंटर बनाया जाएगा और आपका एग्जाम दो किलो दो सौ किलोमीटर के अंडर में होगा। जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा और फिर जो आपका डीवी होगा और जो आपका मेडिकल होगा, यह आरआरबी मुंबई में होगा, याद रखिए, क्लियर। और जो आपको जॉब करना होगा ये मुंबई में करना होगा, लेकिन ट्रांसफ़र हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर हो चुका है जी हाँ। अब अगर बात करते हैं उत्तर प्रदेश के लिए, देखिए उत्तर प्रदेश वालों, अगर आप लोग चाहते हो कि आप अपने ही स्टेट में जॉब करो तो आप लोग गोरखपुर के लिए फॉर्म भर सकते हो या फिर प्रयागराज के लिए फॉर्म भर सकते हो। जो पश्चिमी वाले हैं प्रयागराज के लिए फॉर्म भर सकते हैं और जो पूर्वी वाले हैं यूपी पूर्वी वाले गोरखपुर के लिए फॉर्म भर सकते हो। लेकिन अगर आप लोग चाहते हो सिलेक्शन 100% हो तो जहाँ पे वैकेंसी है फॉर्म भरिए और जहाँ पे कम फॉर्म भरे जा रहे हैं वहाँ पे फॉर्म भरिए, 100% आपकी जो कट ऑफ कम जाएगी। ये ध्यान रखिए, रेलवे की कोई भी भर्ती हो, चाहे जेई की भर्ती हो, चाहे एलपी की भर्ती हो या फिर टेक्नीशियन की भर्ती हो, जहाँ पे बच्चे कम फॉर्म, जहाँ पे बच्चे कम फॉर्म भरते हैं वहाँ पे कट ऑफ कम जाती है।
अभी आप लोग देखो कि मुंबई में ज़्यादा फॉर्म भरे जा रहे हैं, बहुत ज़्यादा फॉर्म भरे जा रहे हैं, लाखों में फॉर्म भरे जा रहे हैं। तो आप लोग ध्यानपूर्वक फॉर्म भरिए और आरआरबी आप लोग चूज करिए। क्लियर हो चुका है। लेकिन अगर हम बात करते हैं, आप लोग उत्तर प्रदेश के रहने वाले हो और आप लोग चाहते हो कि हमें उत्तर प्रदेश में फॉर्म भरना है, उत्तर प्रदेश में कहाँ कहाँ पे वैकेंसी है, तो आज हम आपको जानकारी लेकर आ चुका हूँ। उत्तर प्रदेश में दो आरआरबी है, एक आरआरबी प्रयागराज और एक आरआरबी गोरखपुर। अगर आप लोग आरआरबी गोरखपुर चूज करते हो तो बिल्कुल आपको जो है उत्तर प्रदेश के ही जो हॉस्पिटल है वहाँ पे जॉब करना होगा। लेकिन अगर आप लोग आरआरबी प्रयागराज चूज करोगे तो आपको इसका जो कुछ एरिया है हरियाणा में भी लगता है, कुछ इसका एरिया दिल्ली में भी लगता है, लेकिन 80% जो इसका हॉस्पिटल एरिया है उत्तर प्रदेश में लगता है। तो अगर आप लोग चाहते हो कि रेलवे के जो हॉस्पिटल उत्तर प्रदेश में वहाँ पे अगर आप लोगों को जॉब करना है तो आप लोग आरआरबी प्रयागराज के लिए फॉर्म भरिए, आरआरबी गोरखपुर के लिए फॉर्म भरिए। तो देखिए आरआरबी प्रयागराज में कौन-कौन से पोजीशन पर कितनी वैकेंसी है और कौन-कौन से पोजीशन की वैकेंसी, इसकी जानकारी देंगे, और आरआरबी गोरखपुर में कौन-कौन से पोजीशन है और कितनी वैकेंसी है, इन सभी की जानकारी आज हम आपको यूपी स्पेशल वीडियो में देने वाले हैं। तो जल्दी से दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चलिए आपको लेके चलते हैं सबसे पहले आरआरबी प्रयागराज की नोटिफिकेशन पर और आरआरबी गोरखपुर की वैकेंसी डिटेल्स पर। देखिए आरआरबी प्रयागराज की जो वैकेंसी डिटेल्स से आ चुकी है, यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ। देखोगे फील्ड वर्कर की वैकेंसी है, टोटल वन वैकेंसी है आरआरबी प्रयागराज में। Health and malaria inspector grade third की जो है दो वैकेंसी है और यह एनसीआर में है और फील्ड वर्कर एनआर में है। तो एनआर एनसीआर डीडब्ल्यू सॉरी डीएलडब्ल्यू ये क्या है मैं अलग से बता दूंगा। फील्ड वर्कर एनआर में जो है एक वैकेंसी है, health and malaria inspector grade third NCR में है, जो एनसीआर है और जो डीएलडब्ल्यू डीएलडब्ल्यू वाराणसी है। तो डीएलडब्ल्यू के लिए अगर आप लोग फॉर्म भरोगे, प्रेफरेंस दोगे तो आपको जॉब करना रहेगा डीएलडब्ल्यू वाराणसी, तो ये भी याद रखिएगा। जो एनआर है ये शायद दिल्ली एरिया लगता है और जो एनसीआर है उत्तर प्रदेश लगेगा। फार्मासिस्ट की बात करते हैं तो देखिए उससे पहले लेबोरेटरी असिस्टेंट ग्रेड थर्ड की जो है टोटल फोर वैकेंसी है और लेबोरेटरी असिस्टेंट ग्रेड थर्ड वालों के लिए, ग्रेड सेकंड वालों के लिए एक वे, वैकेंसी डीएलडब्ल्यू में है और तीन वैकेंसियाँ एनसीआर में है। फार्मासिस्ट ग्रेड एंट्री लेवल पे जो है टोटल देखोगे तो आठ वैकेंसी है, इसमें दो वैकेंसी डीएलडब्ल्यू वाराणसी में है, ये एनसीआर में है आपका उत्तर प्रदेश, एनआर में जो है एक वैकेंसी, एनसीआर में पांच वैकेंसी है। फिजियोथेरेपिस्ट ग्रेड सेकंड की जो है डीएलडब्ल्यू में एक वैकेंसी है और रेडियोग्राफर एक्सरे टेक्नीशियन की जो है एनसीआर में तीन वैकेंसी है और नर्सिंग सुपरिटेंडेंट की जो है डी डीएलडब्ल्यू में सात वैकेंसी, एनसीआर में चौदह वैकेंसी, एनआर में एक वैकेंसी है। टोटल वैसे आरआरबी प्रयागराज में फोर्टी वन वैकेंसी है। टोटल टोटल प्यारे दोस्तों आरआरबी प्रयागराज में फोर्टी वन वैकेंसी है, जिसमें से यूआर कैटेगरी के लिए बाईस वैकेंसी टोटल, सात वैकेंसी एससी के लिए, दो वैकेंसी एसटी के लिए, ओबीसी के लिए तीन वैकेंसी है और ईडब्ल्यूएस के लिए सात वैकेंसी है।
देखोगे तो फील्ड वर्कर की आरआरबी प्रयागराज में वैकेंसी है। आरआरबी प्रयागराज में हेल्थ एंड मलेरिया की वैकेंसी, लेबोरेटरी असिस्टेंट की वैकेंसी, फार्मा की वैकेंसी, फिजियोथेरेपिस्ट की वैकेंसी, रेडियोग्राफर एक्सरे टेक्नीशियन की वैकेंसी और नर्सिंग सुपरिटेंडेंट की वैकेंसी। आरआरबी प्रयागराज में जो है नर्सिंग सुपरिटेंडेंट की बात करते हैं तो दोस्तों टोटल यहाँ पे 22 वैकेंसी, टोटल यहाँ पे 22 vacancy RRB Prayagraj nursing officer की है। क्लियर हो चुका है। चलिए अब बात करते हैं आरआरबी गोरखपुर। देखिए दोस्तों गोरखपुर इन्फॉर्मेशन मिल चुकी है, आरआरबी गोरखपुर वैकेंसी डिटेल्स यहाँ पे देखिए शो कर रहा है। मैं आपको बता दूं जो अभी आपने देखा एनसीआर, डीएलडब्ल्यू ये सब क्या है और आपको जॉब कहाँ पे करना होगा, इन सभी की जानकारी हम आपको एक स्पेशल वीडियो में लेकर आने वाले हैं। साथ ही किस हॉस्पिटल में आपकी जॉब लगेगी और उस हॉस्पिटल में आपका वर्क प्रोफाइल क्या है, आपको क्या-क्या काम करना होगा, सैलरी कितनी मिलेगी, बेनिफिट क्या है रेलवे में, और रेलवे के अलावा अगर आपको जो है एम्स नर्सिंग ऑफिसर मिलता है तो आपको कौन सा डिपार्टमेंट चूज करना चाहिए, कौन सा संस्थान चूज करना चाहिए, आरआरबी रेलवे बेस्ट है या फिर उत्तर प्रदेश का एसजीपीजीआई बेस्ट है या केजीएमयू बेस्ट है या फिर डॉक्टर राम मनोहर लोहिया बेस्ट है, क्या बेस्ट है, कौन सा चूज करना चाहिए, कहाँ पे आपको नौकरी करना चाहिए, प्रोफाइल क्या है, ए टू जेड सारी इन्फॉर्मेशन हमारे इस चैनल Job India पर मिलने वाली है। देखिए आरआरबी गोरखपुर में देखोगे तो ईसीजी टेक्नीशियन की जो है एनईआर में ही एक वैकेंसी है। Health and malaria inspector grade third की यहाँ पे दो वैकेंसी है और ये भी दोस्तों एनईआर में ही वैकेंसी है। फार्मासिस्ट एंट्री ग्रेड की जो है सात वैकेंसी है और ये भी दोस्तों एनईआर में है। और नर्सिंग सुपरिटेंडेंट की यहाँ पे 73 वैकेंसी है। मैं बोलूँगा उत्तर प्रदेश के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन गोरखपुर है अगर आप लोग चाहते हो, क्योंकि देखिए जो फीमेल होती हैं, जो फीमेल होती है उनके लिए बेस्ट रहता है आप जो है अपने स्टेट में अच्छे से जॉब करिए। क्लियर हो चुका है। अगर आप लोग उत्तर प्रदेश के रहने वाले हो, देखिए थोड़ा सा आपको मेहनत ज़्यादा करना पड़ेगा, दो से तीन नंबर चार नंबर आपको एक्स्ट्रा लाना पड़ेगा। मैं मानता हूँ कि अगर आप लोग मुंबई से फॉर्म भरोगे या फिर साउथ एरिया में फॉर्म भरोगे, जैसे चेन्नई से फॉर्म भरोगे, बेंगलोर से फॉर्म भरोगे, तो आपको हो सकता है 55 मार्क्स लाना पड़े सौ में, 100 मार्क्स में। लेकिन अगर आप लोग गोरखपुर से फॉर्म भरोगे, अपने एरिया से फॉर्म भरोगे, अपने आरआरबी से फॉर्म भरोगे, अपने स्टेट से फॉर्म भरोगे, तो आपको हो सकता है 57 मार्क्स लाना पड़े या फिर 58 मार्क्स लाना पड़े, बस इतने ही मार्क्स, यानी 2-3 मार्क्स आपके एक्स्ट्रा जाएंगे आपके एरिया से, कट ऑफ जाना जाएगी मुंबई की अपेक्षा, साउथ एरिया की अपेक्षा। तो अगर आप लोग चाहते हो, आप फीमेल हो, आप लोग बिल्कुल चाहते हो कि आप अपने ही एरिया में जॉब करो, तो आपको थोड़ा सा हार्डवर्क करना पड़ेगा और 2 से 3 नंबर या 4 नंबर एक्स्ट्रा लाना पड़ेगा। आप गोरखपुर में सिलेक्शन ले सकते हो, आप प्रयागराज में ही सिलेक्शन ले सकते हो। काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। आप देखोगे तो आरआरबी प्रयागराज से, आरआरबी प्रयागराज में नर्सिंग की 22 वैकेंसी, यहाँ पे 73 वैकेंसी जो कि बेस्ट वैकेंसी है। क्लियर हो चुका है। तो नर्सिंग सुपरिटेंडेंट की यहाँ पे 73 वैकेंसी है, जिसमें से आप टोटल देखिए यूआर कैटेगरी में 36 वैकेंसी, एससी के लिए तेरह वैकेंसी है और एसटी के लिए आठ वैकेंसियाँ हैं, ओबीसी के लिए उन्नीस वैकेंसी है और ईडब्ल्यूएस के लिए सात वैकेंसी है। टोटल देखोगे एट्टी थ्री वैकेंसी है। कहाँ पे? आरआरबी गोरखपुर में। क्लियर हो चुका है। धन्यवाद।